नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि पश्चिम बंगाल के अंदर राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की जा रही है। तो एक जो मांग हो रही है, एक तो राष्ट्रपति शासन लगाने की जो Article 356 के तहत आता है, और एक Article 355 की भी बात हो रही है। तो इन दोनों को हम समझने वाले हैं कि Article 355 और Article 356 ये है क्या। एक्चुअल में ये दोनों के दोनों कह सकते हैं कि इमरजेंसी से रिलेटेड है, लेकिन थोड़ा बहुत फर्क है, वो भी हम इन, इस वीडियो के अंदर जानने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ पीडीएफ से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को दे देता हूँ कि पीडीएफ जो है वो आप लोगों को मिल जाएगी। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो की। तो केवल आपको सुनना है, कुछ लिखना नहीं है, तो आराम से इस वीडियो को सुनिए और समझने की कोशिश करिए। देखिए, आपको पता है कि बीरभूम जिले के अंदर जैसे आ, दो बच्चे थे, छोटे-छोटे दो बच्चे थे, साथ ही साथ वहां पर दो बच्चों के साथ आठ लोगों को, या चाहें कि वहां पर जो महिलाएं थी उनको एक कमरे में या फिर एक घर के अंदर बंद करके आग लगा दी जाती है, और जब उनकी बॉडीज बाहर निकाली जाती है तो बिल्कुल ही जली हुई, मतलब वो इतना भयानक दृश्य हमें देखने को मिला है। ऐसी ऐसी फोटोज वीडियो सामने आई हैं, दिल दहला देने वाली हैं। तो जैसी वो हिंसा हुई है, आ, कहा जा रहा है कि ऑब्वियसली उसके अंदर कहा गया है कि जो TMC है उनके वर्कर को अब तक पकड़ लिया गया है, क्योंकि दो आ, आपस में जो गुट हैं, अभी देखो पुलिस ने जैसा कहने को आया है कि ये शायद आपसी लड़ाई भी हो सकती है, या फिर जब वो इंक्वायरी करेंगे तब सारी चीजों को सामने रखेंगे। तो जैसा भी माहौल हमें देखने को मिला है बीरभूम जिले के अंदर हिंसा हुई है, और जैसी हिंसा हुई है तो काफी सारे जो राजनीतिक दल हैं वहां पर नेताओं ने कहा है कि जो Article 355 जो है उसे लागू कर देना चाहिए। ये राष्ट्रपति को वो बार-बार कह रहे हैं ताकि ये सुनिश्चित हो सके कि जो वहां की जो राज्य सरकार है वो Constitution के अकॉर्डिंग अपना काम कर सके। तो हम ये जानेंगे कि Article 355 क्या है। साथ ही साथ बोला गया है कि वहां पर ब्रेकडाउन हो गया है कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का, इसलिए 355 आर्टिकल लगा देना चाहिए। तो चलिए समझते हैं कि Article 355 क्या है। देखिए, Article 355 जो है वो ये कहता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, यानी कहें कि यूनियन गवर्नमेंट है, जो संघ है, उसका कर्तव्य बनता है, उसकी ड्यूटी बनती है, अगर बाहरी आक्रमण हो गया है, बाहरी आक्रमण यानी किसी दूसरे देश ने आक्रमण कर दिया है, या फिर खुद इंटरनल अशांति फैल गई है, यानी आंतरिक अशांति फैल गई है किसी राज्य में, तो वो उस राज्य की रक्षा करे। कौन रक्षा करेगा? संघ यानी यूनियन यानी सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो रक्षा करेगी। और साथ ही साथ इस बात को भी सुनिश्चित करे कि प्रत्येक राज्य की सरकार संविधान के प्रावधानों के अकॉर्डिंग अपना काम कर रही है, यानी जो Constitution में लिखा गया है उस Constitution के अकॉर्डिंग जो है वो वहां की राज्य सरकार अपना काम करे। तो इस बात को सुनिश्चित कौन करेगा? संघ करेगी। अब यहां पर Article 355 के तहत ये बात बोली गई है।
अब आगे बोला गया है कि Article 355 जो है वो आपातकालीन यानी इमरजेंसी प्रावधानों से रिलेटेड है। संविधान का पार्ट अगर आप देखते हो 18, 18 पार्ट के अंदर जो है वो Article 352 से लेकर Article 360 तक जो क्या बताए गए हैं, इमरजेंसी के प्रावधानों को उसमें बताया गया है। अब Article 356 और Article 355 के बीच में जो रिलेशन है उसको समझते हैं। देखिए Article 355 में हमें क्या सुनने को मिला कि जो संघ है, जो यूनियन गवर्नमेंट है, उसकी ड्यूटी बनती है कि वो पूरे देश के अंदर राज्य की रक्षा करे अगर वहां पे इंटरनल अशांति फैल रही है, अगर बाहरी आक्रमण हो रहा है, और देखे कि वो Constitution के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं नहीं कर रहे। Article 56, 356 में क्या बोला गया? Article 356 के तहत बोला गया है कि केंद्र यानी सेंट्रल गवर्नमेंट किसी राज्य में अगर संवैधानिक तंत्र के विफल होने या फिर उसके अवरोध की स्थिति उत्पन्न होने पर राज्य सरकार के कार्यों को अपने अधीन ले सकती है। बोले तो अगर वहां पर गवर्नमेंट जो है संविधान के अकॉर्डिंग नहीं चल रही है, वहां पे संविधान फेल हो गया है, अपनी मनमानी यानी अराजकता फैल गई है, तो वहां पर क्या कर सकते हैं, राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। यानी Article 356 राष्ट्रपति शासन की बात करता है, Article 355 नहीं करता है। समझ रहे हो क्या बात बोली मैंने? Article 356 किसकी बात करता है? राष्ट्रपति शासन की। ध्यान रखना इस चीज की। तो राष्ट्रपति शासन लगाने के आधार को हम जान लेते हैं कि कैसे कैसे राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। देखो 356 के तहत दो तरीकों से या दो आधार हैं जिनके कारण जो है वो किसी राज्य के अंदर राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। उन दोनों को जान लेते हैं। पहला ये कहता है कि Article 356 राष्ट्रपति को राष्ट्रपति शासन लगाने की यानी वो ऑर्डर दे सकते हैं, उनका ये अधिकार आता है 356 आर्टिकल के तहत। अब कब लगाएंगे? यदि राज्य में एक ऐसी स्थिति आ गई है जिसमें किसी राज्य की जो सरकार है वो संविधान के जो प्रावधान है या संविधान में जो बातें लिखी गई हैं उसके अकॉर्डिंग चलने में वो सक्षम है ही नहीं, कैपेसिटी है ही नहीं, भाई एकदम सिस्टम फेल हो चुका है, ना अधिकारी बात मान रहे हैं या फिर वो अपने मनमानी तरीके से चल रहे हैं, तो वहां पर राष्ट्रपति क्या करेंगे, जो प्रेसिडेंट क्या करेंगे, Article 356, अ, 56 का उपयोग करेंगे और वहां पर राष्ट्रपति शासन लगा देंगे। अभी जानेंगे कि राष्ट्रपति शासन लग जाता है किसी राज्य के अंदर तो वहां पर कैसी स्थिति उत्पन्न होती है, मौलिक अधिकारों पे क्या प्रभाव पड़ते हैं, इन सब चीजों को भी हम जानेंगे। फिर देखिए Article 365 ये कहता है कि जब किसी भी, जब, जब कोई भी राज्य केंद्र के किसी निर्देश का पालन करने में या उसे लागू करने में क्या करता है कि र-, मतलब मानने से मना कर देता है या फिर मान नहीं रहा है, उसको सही ढंग से उसने लागू नहीं कर रखे हैं, तो राष्ट्रपति के लिए यह मानना वैध हो जाएगा, यानी जरूरी हो जाएगा कि ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है कि राज्य के अंदर जो है वो संविधान के अकॉर्डिंग काम नहीं किया जा रहा है, इसलिए राष्ट्रपति जो है वहां पर राष्ट्रपति शासन लगा सकते हैं। क्लियर? अब आगे चलते हैं। देखिए संसदीय अनुमोदन और अवधि, मतलब कि जब राष्ट्रपति शासन लग जाता है तो क्या-क्या होता है उसके बाद एक बार जान लेते हैं। देखिए, राष्ट्रपति शासन ने घोषणा कर दी कि मैं राष्ट्रपति शासन यहाँ पे लगा रहे हैं, तो दोनों सदनों के अंदर, यानी दो सदन कौन-कौन से हैं, एक तो है राज्यसभा एक है लोकसभा। तो इन दोनों सदनों के अंदर जो है वो ये जो अनुमति दी गई है, मतलब कि जो घोषणा की गई है, उसको दो महीनों के अंदर अंदर उसे पास होना जरूरी है। अगर नहीं होगा तो राष्ट्रपति शासन अपने आप हट जाएगा अगर पास नहीं किया गया तो, यानी दो महीने तक तो समझ लीजिए लग जाएगा। अब राष्ट्रपति शासन के परिणाम, देखिए परिणाम क्या है, जब भी किसी राज्य के अंदर अगर राष्ट्रपति शासन लगता है तो एक तो वहां की जो गवर्नमेंट है वो समझो कि वो हट जाती है। मतलब कि अगर पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन लगता है तो पश्चिम पश्चिम बंगाल में जो गवर्नमेंट है ममता बनर्जी की, तो वो गवर्नमेंट हट जाएगी। तो कौन आ जाएगा? सेंट्रल गवर्नमेंट, यानी पार्लियामेंट जो है वहां पर अपना एक तरीके से कानून बनाने के लिए वो आ जाएगी। यानी समझो जो state government है वो खत्म, यानी कि वो हट गई, अब वो उसका कोई भी उसके पास कोई पावर नहीं है। यहां पर एक तरीके से समझो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है अब वो काम करने आ जाएगी। यानी अब यहां पर अगर कोई बिल भी पास करवाना हो तो वो पार्लियामेंट करेगी, बजाय कि जो स्टेट लेजिस्लेटिव यानी जो विधानसभा पास कर रही थी वो अब नहीं कर पाएगी, और उसका काम कौन करेगा? पार्लियामेंट करने लग जाएगी। ये पावर आ जाती है। यानी समझो कि जो गवर्नर है वो भी हट जाएंगे, या फिर जो भी एग्जीक्यूटिव हैं वो सारे हट जाएंगे, मतलब कि जो भी अपने यहाँ क्या कहे कार्यकारी प्राधिकरण, ये जितने भी हैं इन शक्तियों को कौन ले लेता है? जो राष्ट्रपति है वो ले लेते हैं। राष्ट्रपति ले या फिर समझें कि एक तरीके से प्राइम मिनिस्टर यानी प्रधानमंत्री के पास ये सारी पावर आ जाती है। हमने सुना है कि राष्ट्रपति तो एक नाम मात्र की शक्ति है, एक्चुअल पावर किसके पास है? जो प्राइम मिनिस्टर उनके पास है। क्योंकि राष्ट्रपति किन के कहने पे काम करते हैं या एडवाइस के ऊपर काम करते हैं? Council of minister. Council of minister का प्रमुख कौन होता है? प्रधानमंत्री। तो यानी एक तरीके से प्रधानमंत्री के पास सारी पावर आ जाती है यहाँ पर, वो अपने अकॉर्डिंग चीजों को चलाएंगे। क्लियर? अब यहाँ पर बात की जाए, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, स्कोप ऑफ जुडिशियल रिव्यू की बात करते हैं हम यहाँ पर। देखिए आर्टिकल 1975 में ये टाइम जो है वो इमरजेंसी का टाइम था। आपको बताएं इंदिरा गांधी जो जो थी उन्होंने इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी थी 1975 में, तो उन्होंने काफ़ी सारे संशोधन भी किए थे और उन्होंने ये संशोधन किया था thirty eight, thirty eighth amendment किया था। उन्होंने बोला था कि अगर Article 356, 356 को राष्ट्रपति लागू कर देते हैं तो वहां पर उनके जिस आधार पे उन्होंने इस 356 को लागू किया है तो उसको किसी भी अदालत के अंदर चुनौती नहीं दी जा सकती। मतलब कि आप जुडिशियल रिव्यू नहीं कर सकते कि भैया क्यों लगाया, किस लिए लगाया, ये नहीं पूछा जाएगा। ये बात बोल दी गई थी, थर्टी एट्थ अमेंडमेंट किया गया था उसके अंदर और उस वक्त पास भी कर दिया गया था ऑब्वियसली, क्योंकि उस वक्त इमरजेंसी चल रही थी और सारी पावर जो है वो इंदिरा गांधी जी अपने पास रखना की कोशिश कर रही थी। लेकिन भैया थ्री, नाइनटीन सेवेंटी एट के अंदर फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट होता है। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट और फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट। तो भैया ये जो अमेंडमेंट हुए हैं, तो ये फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ, ये जो बात बोली गई थी थर्टी एट्थ के अमेंडमेंट में, ये खत्म कर देते हैं भाई। जिसका मतलब ये हुआ कि राष्ट्रपति जो है वो अगर उन्होंने 356 आर्टिकल का यूज किया है, अगर उसको जुडिशियल रिव्यू करना होगा तो ऑब्वियसली कर सकते हैं, वो उससे परे नहीं है, जुडिशियल से रिव्यू के परे नहीं हो सकती वो चीज़, वो उसके दायरे में आती है। क्लियर। अब यहाँ पर समझिए कि इमरजेंसी के प्रोविजन क्या है। देखिए ये प्रावधान के अंदर सरकार को किसी भी मतलब कि असामान्य एबनॉर्मल सिचुएशन को सही ढंग से चलाने के लिए, मतलब वहां पर एबनॉर्मल सिचुएशन हो गई है उसको नॉर्मल करना है, तो ये पावर आ जाती है गवर्नमेंट के पास, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, कि अब वो सारा जो वहां का काम है अपने अंडर लेगी और चीज़ों को सही ढंग से चलाएगी। और यहाँ पर भारतीय संविधान में आपातकालीन प्रावधान भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिए गए हैं। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमने इमरजेंसी कहाँ से ली है। ज़्यादातर हमने सुना है कि ना हमारे आर्टिकल जो है हमने 1935 भारत सरकार अधिनियम 1935 से हूबहू उठा लिए हैं या थोड़ा बहुत परिवर्तन करके हमने हमारे संविधान के अंदर उसे लागू कर दिया है। तो यहाँ पर समझना है कि जो इमरजेंसी है वो भी हमने भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिए है। लेकिन एक जो इंपॉर्टेंट चीज है कि मौलिक अधिकार, जो हम सुनते हैं ना कि मौलिक अधिकार का निलंबन हो जाता है, यानी उनको सस्पेंड, सस्पेंड कर दिया जाता है, वो हमने वीमर, वीमर यानी जो जर्मन का संविधान है वहां से हमने इसको लिया है। समझने वाली दो चीजें हैं कि इमरजेंसी कहां से ली गई है और इमरजेंसी के दौरान मौलिक अधिकारों को हटाना या फिर उनका निलंबन करना या सस्पेंशन करना, वो हमने कहां से लिया है। ये दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, वो आपको ध्यान रखनी है। साथ ही साथ जो इमरजेंसी है उसका ऑब्जेक्टिव, उसका उद्देश्य क्या होता है? उसका उद्देश्य होता है कि भारत की सॉवरेनिटी, एकता, अखंडता, सुरक्षा, लोकतांत्रिक राजनीतिक व्यवस्था और संविधान की रक्षा करना जो है वो इमरजेंसी के प्रावधानों का उद्देश्य होता है। और तीन तरीके से हमारे पास जो है वो इमरजेंसी लगाई जा सकती है, मतलब कि तीन तरीके होते हैं इमरजेंसी के, तीन तरीके की इमरजेंसी होती है। एक होती है राष्ट्रीय आपातकाल यानी जिसको कहते हैं नेशनल इमरजेंसी, एक होती है संवैधानिक आपातकाल जिसको हम बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी, और एक होती है हमारे सामने वित्तीय इमरजेंसी यानी फाइनेंशियल इमरजेंसी। अभी एक एक करके इनको समझते हैं। एक होते हैं रा, राष्ट्रीय आपातकाल का क्या मतलब है, यानी नेशनल इमरजेंसी क्या होती है। नेशनल इमरजेंसी तब लगाई जाती है तब जब अगर ये हो कि लड़ाई हो रही हो, बाहर ही आक्रमण हो गया हो, यानी दूसरे देश ने आक्रमण कर दिया हो, एक सशस्त्र विद्रोह यानी कि खुद की सेना ने ही यहाँ पर बगावत कर दी हो एक तरीके से, तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, नेशनल इमरजेंसी को हम लगा सकते हैं। क्लियर हुआ? <coughs> सॉरी। घोषणा का आधार क्या होगा, इसके ग्राउंड्स क्या होंगे डिक्लेरेशन के? देखिए Article 352 के तहत राष्ट्रपति जो हैं वो नेशनल इमरजेंसी लगा सकते हैं जब भारत या उसके किसी एक हिस्से में सुरक्षा को युद्ध या बाहरी आक्रमण या शस्त्र विला को खतरा हो जाए, मतलब कि उसके ऊपर आक्रमण हो गया है भारत के किसी हिस्से के ऊपर, तो नेशनल इमरजेंसी लगाई जा सकती है। राष्ट्रपति युद्ध या शस्त्र विद्रोह या बाहरी आक्रमण को वास्तविक घटना से पहले ही राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं। अब एक तो होता है कि अटैक हो गया है और वहां पर हम युद्ध में लगे हुए हैं, तब राष्ट्रपति जो है वो इमरजेंसी डिक्लेयर करें, और एक होता है कि होने ही वाला है उससे पहले ही नेशनल इमरजेंसी लगाएं, तो वो कर सकते हैं, ये बात बोली गई है यहाँ पर। अब यहाँ पर समझना है कि देखिए, एक तो युद्ध या फिर कहें कि बाहरी आक्रमण हो गया है, तो अगर उस आधार पर नेशनल इमरजेंसी लगाई जाती है तो उसको बोलते हैं एक्सटर्नल, एक्सटर्नल एग्रेशन, यानी, अ, मतलब कि एक्सटर्नल इमरजेंसी, उसको एक्सटर्नल इमरजेंसी बोला जाता है, यानी बाहर, बाहर इमरजेंसी बोल, आपातकाल बोला जाता है। एक दूसरी होती है शस्त्र विद्रोह, यानी कि खुद की सेना ने ही यहाँ पर विद्रोह कर डाला हो, आर्म्ड, अ, रेबिलियन जो होता है, अगर वो कर डाला हो, तब क्या होता है कि जब यहाँ पर इमरजेंसी लगाई जाती है उसको इंटरनल इमरजेंसी बोला जाता है, इंटरनल इमरजेंसी बोला जाता है। देखिए, शस्त्र विद्रोह को इस शब्द को बदल दिया गया था फोर्टी फोर्थ संविधान संशोधन के द्वारा, और यहाँ पर इसको बदल के क्या कर दिया गया था, आंतरिक अशांति, आंतरिक अशांति करके, अ, मतलब इस शस्त्र विद्रोह का नाम क्या बदल दिया करके दिया था, अ, आंतरिक अशांति कर दिया गया था। तो अब चीज़ों को ध्यान रखना आपको, Article 352, 55, 56 और ये आंतरिक अशांति, 44 अमेंडमेंट एक्ट, ये सब चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी है। अब एक चीज़ और समझनी है आपको, नेशनल फाइनेंशियल इमरजेंसी क्या होती है। देखिए, Article 360 के तहत क्या है, राष्ट्रपति को अगर ये लगे किसी भी राज्य के अंदर वहां पर, अ, फाइनेंशियल एक तरीके से, अ, इमरजेंसी का, अ, टाइम आ जाता है कि भाई वहां पर एकदम, अ, जो राज्य सरकार है वो फेल हो गई है, उनके पास एक भी पैसा नहीं बचा, उनके सारा बैलेंस खराब हो चुका है, इस तरीके की अगर परिस्थिति आ जाती है तो उसे कहते हैं वित्तीय आपातकाल की वो घोषणा कर सकते हैं, यानी फाइनेंशियल इमरजेंसी की वो घोषणा कर सकते हैं। क्लियर हुआ? जहां पर हम कहते हैं कि वित्तीय स्थिरता या क्रेडिट को खतरा आ जाता है। क्लियर हुआ यहाँ पर? अब आगे चलते हैं, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी खराब हो जाती है। अब मौलिक अधिकारों पर क्या प्रभाव पड़ता है, अ, इमरजेंसी के दौरान, तो यहाँ पर आपको 358 और 359 आर्टिकल को ध्यान रखना है। देखिए, मौलिक अधिकारों पर राष्ट्रीय आपातकाल के प्रभाव को दो तरीकों से यहाँ पर बताया गया है। एक तो ये कि आर्टिकल 19 जो है, जिसके अंदर हमारे मौलिक अधिकार आते हैं, 6 मौलिक अधिकार आते हैं। अगर Article 358 के अनुसार ये बोला गया है कि राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जाती है, नेशनल इमरजेंसी की अगर घोषणा की जाती है, तो वहां पर क्या है, आर्टिकल 19 के तहत जितने भी 6 मौलिक अधिकार आते हैं वो ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाएंगे, मतलब वो लागू नहीं रहेंगे। आप बाहर जाकर आप ये नहीं कह सकते कि मुझे फ्रीडम ऑफ स्पीच है या फिर मैं फ्रीडम ऑफ हम एक संघ बना सकते हैं, तो ये सब चीज़ें नहीं कर सकते। उस वक्त जो आर्टिकल 19 है उसके 6 जो मौलिक अधिकार हैं उसके अंदर वो ऑटोमेटिकली निलंबित हो जाएंगे। अन्य मौलिक अधिकारों का निलंबन, देखिए आर्टिकल 59 के तहत जो है राष्ट्रपति को राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान आद-, दौरान आदेश के द्वारा मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन हेतु किसी भी अदालत में जाने के अधिकार को निलंबित करने की शक्ति प्राप्त है। यानी आर्टिकल 59 के तहत बोला गया है कि राष्ट्रपति के पास पावर है कि वो किस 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 मौलिक अधिकार को निलंबित करना चाहते हैं। और वो अगर वो आदेश दें कि भैया आप कहें कि आपका तो भैया मौलिक अधिकार जो है वो मौलिक अधिकारों का रक्षक कौन होता है सबसे बड़ा, कौन है, सुप्रीम कोर्ट। आप कहें कि भैया हमारे मौलिक अधिकार खतरे में आ गए हैं, तो हम फंडामेंटल राइट खतरे में आ गए हैं, तो हम जो है वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। तो यहाँ पर बोला गया है कि मौलिक अधिकारों का अगर आप फंडामेंटल राइट्स को लागू करवाने के लिए अदालत में जा रहे हैं तो उस वक्त नहीं जा सकते क्योंकि राष्ट्रपति ने आदेश दे दिए वहाँ पर। तो ये सब चीज़ें जो है वो Article 359 के तहत आती हैं। हालांकि ये चीज़ें ध्यान रखनी होगी कि राष्ट्रपति शासन और वित्तीय आपातकाल के दौरान जो मौलिक अधिकार जो है, मौलिक अधिकार प्रभावित नहीं होते हैं, ठीक है। यहाँ पर इनके ऊपर अफेक्ट नहीं पड़ता है मौलिक अधिकारों का। कब? वित्तीय आपात और राष्ट्रपति शासन के दौरान, मतलब और बाकी नेशनल इमरजेंसी के दौरान जो है मौलिक अधिकारों के ऊपर प्रभाव पड़ता है। ओके, अब उम्मीद करता हूं कि ये सारा सेशन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स या फिर कहें कि आर्टिकल जो है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जानने को मिले होंगे। फिर से बता देता हूं कि पीडीएफ के लिए तो आप जो है वो टेलीग्राम पे, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ या फिर टेलीग्राम पे Self Study आप टाइप कर लीजिए, इस तरीके का आइकन नजर आएगा, तो ऐसे ही आप ज्वाइन हो सकते हैं, आपको मिल जाएगी पीडीएफ मिल जाएगी। और लाइक करें वीडियो को अगर आपको पसंद आई हो, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो भैया शेयर कर सकते हो वीडियो को एज वेल एज चैनल को। Thank you for watching this video.